गाइस अपने पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था P H P my admin को बड़े नज़दीक से। हमने देखा था किस तरह से P H P my admin में हम लोग काम कर सकते हैं। हमने कुछ रिकॉर्ड्स इंसर्ट करके देखे थे। अब टाइम आ गया है हमारे पास कि हम लोग क्या करें, आ, अपने पी एच पी कोड की मदद से इस P H P my admin के डेटाबेस को कनेक्ट करें। हमने जो MySQL database start किया है यहाँ से XAMPP की मदद से, उसको हम कैसे कनेक्ट करेंगे ये अब हमारा आ, मुद्दा है। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या, मेरा XAMPP चालू है, index of C W H P H P मैं यहाँ पर खोलूँगा और उसी के साथ साथ यहाँ पर मैं एक नई फाइल बनाऊँगा। ये वीडियो नंबर 23 है, तो मैं यहाँ पर बनाऊँगा 23 अंडरस्कोर और उसके बाद मैं यहाँ पर बनाऊँगा, यहाँ पर मैं लिखूँगा, इनफैक्ट ये ट्वेंटी फोर्थ वीडियो है सॉरी, तो मैं यहाँ पर लिखूँगा twenty four underscore my SQL dot P H P, ठीक है। तो मैं यहाँ पर twenty four underscore my SQL dot P H P लिखूँगा और उसी के साथ साथ मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर अपना जो पी एच पी है उसको स्टार्ट करूँगा, यहाँ पर कुछ सैम्पल कोड लिखूँगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक एको डालता हूँ और मैं एको डाल के लिखता हूँ welcome to the stage where we are ready to get connected to a database, ठीक है। सेव किया मैंने इसको और सेव करने के बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अब जो MySQL database है उसको कनेक्ट करूँगा। तो कुछ बातें यहाँ पर देख लेते हैं। कनेक्ट करने से पहले सबसे पहले MySQL की बात करते हैं। बहुत ही जल्दी एक और रिवीजन लेते हैं MySQL का, ये होती क्या चीज़ है। MySQL एक डेटाबेस सिस्टम है, MySQL एक डेटाबेस है। हमने पिछले वीडियो में डेटाबेस को डिटेल में देखा था क्यों यूज़ करते हैं, ताकि अच्छे से डेटा को स्टोर कर सकें, for faster retrieval, quick updation और ईजी मैनेजमेंट। ये सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं अगर हम डेटाबेस को यूज़ करते हैं तो। सीक्वल क्या होता है? SQL को सीक्वल कहते हैं। SQL की फुल फॉर्म होती है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज। सीक्वल कह लो एक स्टाइलिश तरीका होता है SQL को कहने का, बहुत सारे लोग SQL कहते हैं और सीक्वल कहो, स्टाइल में रहो, ठीक है। तो हम आपसे सीक्वल कहेंगे क्योंकि हमारा अपना स्वैग है, ठीक है। तो थोड़ा स्वैगी वे में हम इसको सीक्वल कह देते हैं। और सीक्वल जो है फुल फॉर्म है स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज और है एक भाषा, जैसे हिंदी अंग्रेजी है वैसे सीक्वल भी एक भाषा है, लेकिन ये ये वाली भाषा नहीं है, ये डेटाबेस की भाषा है। इस भाषा की मदद से हम डेटाबेस से बात करते हैं, कहते हैं हमारे डेटाबेस इसको इंसर्ट करो, डेटाबेस यहाँ पर अपडेट करो, डेटाबेस अब ये करो, डेटाबेस अब वो करो। ये सारी चीज़ें हम सीक्वल की मदद से अपने डेटाबेस को बोलते हैं, ठीक है।
तो मैं यहाँ पर बिल्कुल भी ये बोल के टाइम वेस्ट नहीं करूँगा MySQL fast है, रिलायबल है और यहाँ पर बहुत सारे क्रॉस प्लेटफॉर्म है, मल्टीपल लिनक्स, मैक ओएस और विंडोज़ में आपके चलता है। ये सारी चीज़ें शायद आप लोगों को ऑलरेडी मालूम होंगी, नहीं मालूम थी तो अभी के लिए हम लोग यहाँ पर फोकस करेंगे अपनी स्क्रिप्ट पे। एक ऐसी स्क्रिप्ट लिखेंगे जो कि हमारी क्वेरीज को डेटाबेस में रन करे, हमको डेटा हमारे PHP के विद इन दे ताकि हम पावरफुल वेब एप्लीकेशंस बना सकें। अब आप में से कई लोगों का सवाल होगा, यार हमने जो PHP MySQL है आ, कुछ ऐसा डाउनलोड तो किया नहीं MySQL, तो मैं बताना चाहूँगा, इस बात को फिर से मेंशन करना चाहूँगा कि जब हम जाएंगे सर्वर में, हम जब अपना फाइनल डिप्लॉयमेंट करेंगे तब शायद हम लोगों को ज़रूरत पड़े ये सब करने की, लेकिन अभी इस पॉइंट पर XAMPP ने सब कुछ संभाल लिया है। जो XAMPP है उसमें ऑलरेडी अपाचे, MySQL और भी पता नहीं तरह तरह की चीज़ें यहाँ पर देखो, फाइलज़िला वगैरह ऑलरेडी है, तो हमें चिंता करने की ज़रूरत नहीं है इन सब चीज़ों की, इसीलिए हमने XAMPP को जो है डाउनलोड किया है, ठीक है। अब बात करते हैं कि किस तरह से हम कनेक्ट कर सकते हैं अपने MySQL database से। तो MySQL database से कनेक्ट करने के, connect to a MySQL database, तो MySQL database से कनेक्ट करने के कौन-कौन से तरीके हैं। तो जो पहला तरीका मैं मेंशन करूंगा वो तो है MySQLi extension, और एक दूसरा तरीका है PDO। तो प्राइमरीली दो तरीके होते हैं हमारे पास, एक तो है हमारा MySQL extension और एक है हमारा PDO। अब MySQL extension को भी आप दो तरह से यूज़ कर सकते हो, या तो प्रोसीजरल वे में यूज़ कर सकते हो या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड वे में यूज़ कर सकते हो। तो इसके भी दो पार्ट हैं, आप दो तरह से इसको इस्तेमाल कर सकते हो, procedural, object oriented. Object oriented में क्या है, क्लासेस एंड ऑब्जेक्ट यूज़ होंगे, और प्रोसीजरल में क्या है, डायरेक्टली जो फंक्शंस हम लोग हैं वो यूज़ करेंगे। तो मैं स्टार्ट करूंगा प्रोसीजरल से और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड उसके बाद जो है स्ट्रेट फॉरवर्ड रहेगा। एक बार आपको प्रोसीजरल से यूज़ करना आ गया MySQL extensions को, तो, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, इन दोनों तरीकों में से जो पहला वाला तरीका है उसका प्रोसीजरल यूज़ करके बताऊंगा, और उसके बाद हम लोग जो है PDOs को भी देख लेंगे, ठीक है। तो P-, PDO की क्या फुल फॉर्म है, PDO क्या है, PHP data objects, ठीक है। इन दोनों को यूज़ करने में डिफरेंस क्या है, देखो जब आप MySQL extension को यूज़ करते हो तब आप, बाय the way इसको ये पहले MySQL extension होता था और जो आई है वो ऐड हुआ if I am not wrong 2012 में, however I am not sure, मैं श्योर नहीं हूँ ये कब ऐड हुआ था, कब आया था MySQL आई। MySQL जो है वो 2012 से पहले यूज़ होता था MySQL extension, उसके बाद इसको इम्प्रूव किया गया, आई स्टैंड्स फॉर इम्प्रूव्ड, तो MySQL आई का मतलब होता है MySQL improved extension. और ये चीज़ें मैटर नहीं करती हैं क्या चीज़ कौन से ईयर में हुई थी, to be honest, until unless आप लोग कोई जीके का एग्जाम दे के नहीं आ रहे हो जिसमें इस इस तरह के वियर्ड सवाल पूछे जाते हैं। अगर आप एक प्रोग्रामर बनना चाहते हो सफल तो ज़्यादा मैटर नहीं करता है, बट हाँ कभी-कभी चीज़ें जानना अच्छा रहता है। चलो बढ़िया, तो यहाँ पर हम लोग पीडीओ की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। तो पीडीओ जो है वो बहुत सारे डेटाबेस सिस्टम्स के साथ काम करता है, ठीक है, और जो MySQL आई है वो सिर्फ MySQL database के साथ ही काम करता है। तो कभी आप कोई ऐसा कोड लिखना चाहते हो जिसमें कि आपको लगता है कि डेटाबेस आप 10, 12, 15, 30 बार स्विच करोगे तो, तो पीडीओ से लिख लेना कोड को। लेकिन अगर आप लोग MySQL के विदिन रहना चाहते हो तो आप लोग MySQL I extension का यूज़ कर सकते हो, वो सबसे बेस्ट ऑप्शन है। लेकिन अगर आपको लगता है कि फ्यूचर में डेटाबेस जो है वो चेंज होगा, या फिर अगर आप कोई ऐसी एप्लीकेशन लिख रहे हो जो कि अलग-अलग डेटाबेस सिस्टम्स के साथ आप इंटीग्रेट करना चाहते हो, तो पीडीओ क्या होगा, एक बार आप कोड लिखोगे और सारे डेटाबेस से इंटीग्रेट करोगे। MySQL आई में क्या है, सिर्फ MySQL के अंदर रहोगे, लेकिन स्पेसिफिक रहोगे, टू द पॉइंट रहोगे, फोकस्ड रहोगे। तो दोनों में से कौन सा अच्छा है अगर मुझसे आप पूछो तो मैं कहूँगा अगर आप श्योर हैं कि MySQL use करोगे तो पहला वाला तरीका। अब यहाँ पर मैं श्योर हूँ कि मैं MySQL में ही रहूँगा, MySQL के विदिन ही रहूँगा, इसीलिए मैं MySQL extension को यूज़ करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन दोनों की डिबेट को मैं ख़त्म करते हुए जल्दी से आप लोगों को बताता हूँ कि किस तरह से आप कनेक्ट कर सकते हो अपने डेटाबेस को, ठीक है। तो डेटाबेस को कनेक्ट करने के लिए आप लोगों को चाहिए तीन चीज़ें, और मैं वो तीन वेरिएबल्स बना देता हूँ। कनेक्टिंग टू द डेटाबेस लिख देता हूँ यहाँ पर, और वो तीनों वेरिएबल्स मैं बना देता हूँ। सर्वर नेम है एक तो हमारा, जो कि हमारा लोकल होस्ट रहने वाला है, ठीक है, और दूसरा हमारा है यूज़र नेम, यूज़र नेम ही लिख देता हूँ पूरा, और यूज़र नेम हमारा डिफ़ॉल्ट होता है रूट, और उसके बाद है पासवर्ड, ठीक है। पासवर्ड यहाँ पर ब्लैंक है, लेकिन जब आप सर्वर में जाओगे तब ये ब्लैंक नहीं रहेगा। क्या बात है, इस, इस, इस बात का क्या मतलब हुआ, ब्लैंक क्यों है यहाँ पर, सर्वर में ब्लैंक क्यों नहीं होगा? देखो, जब आप एक रिमोट सर्वर यूज़ करोगे तो उसका आपको एक सर्वर नेम मिलेगा, एक एड्रेस मिलेगा, और उसमें यूज़र नेम और पासवर्ड मिलेगा। तो वो आपके सीक्रेट क्रेडेंशियल्स हैं जिनकी मदद से आप उस सर्वर तक पहुंचोगे। तो यहाँ पर क्योंकि ये मेरे कंप्यूटर के अंदर ही मौजूद है जैम्प मेरा, इसलिए बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड कुछ नहीं होता है, यूज़र रूट होता है और सर्वर नेम लोकल होस्ट होता है। तो ये तीन चीज़ें आपकी यहाँ पर काम करेंगी। इसके बाद आपको क्या करना पड़ता है, एक कनेक्शन ऑब्जेक्ट बनाना पड़ता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूंगा जल्दी से क्रिएट अ कनेक्शन ऑब्जेक्ट, ठीक है, और क्रिएट अ कनेक्शन मैं लिखता हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड यूज़ नहीं कर रहा हूँ। मैं लिखूंगा कॉन इज इक्वल टू, और ये सारी टर्मिनोलॉजीज आपको देखने को मिल जाएंगी, my S Q I underscore connect, और उसके बाद आपको लिखना पड़ेगा dollar server name, dollar user name और पासवर्ड, ठीक है। तो ये तीन आर्ग्यूमेंट्स लेता है।
सर्वर नेम, यूज़र नेम और पासवर्ड, ठीक है। और उसके बाद आप लोग करो एको और लिख दो यहाँ पर कनेक्शन वाज सक्सेसफुल, ठीक है। चलो देखते हैं ये सक्सेसफुल भी हुआ कि नहीं हुआ, या फिर सिर्फ हमने कह दिया। तो यहाँ पर देखो welcome to the stage where we are ready to get connected to our database, connection was successful. बढ़िया, तो कनेक्शन हमारा जो है सक्सेसफुल हुआ। एक बार बी आर लगा देता हूँ यहाँ पर, कनेक्शन हमारा हो गया सक्सेसफुल, यानी कि हम कनेक्ट हो गए। अच्छा एक चीज़ आपको दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पर कुछ पासवर्ड डाल दूँ तो क्या होगा? तो यहाँ पर देखो मुझे वार्निंग मिल रही है, कह रहा है कि यार एक्सेस डिनाइड, एक्सेस डिनाई हो चुका है, आपको इस डेटाबेस को एक्सेस करने के प्रिविलेज नहीं है, आपको नहीं अलाउ किया जाएगा। और यहाँ कनेक्शन बहुत सक्सेसफुल भी लिख कर आ रहा है। तो थोड़ा सा कोड को इम्प्रूव करते हैं यार, ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, हम लोग लिखते हैं die if connection was not successful, ठीक है। अगर कनेक्शन सक्सेसफुल नहीं था तो हम डाई कर जाएंगे, मतलब हम डाई नहीं करेंगे, कनेक्शन डाई करेगा, ठीक है। डॉलर कॉन, और उसके बाद मैं लिखूंगा डाई फंक्शन यूज़ करूंगा, अ, मैं लिख दूंगा sorry we failed to connect, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूंगा, जो एरर है वो थ्रो कर दूंगा। और एरर कैसे थ्रो करूंगा, मैं स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन यूज़ करूंगा, my S Q L I underscore connect underscore error function का यूज़ करूंगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या होगा कि अगर मेरा जो कनेक्शन ऑब्जेक्ट है वो ट्रू रिटर्न नहीं कर रहा है तो क्या होगा, ये बोलेगा कि भाई नहीं हो पाए कनेक्ट, सॉरी माफ़ करो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर लिख कर आ गया sorry we fail to connect, access denied for user, ठीक है। तो यहाँ पर देखो एक्सेस डिनाई हो चुका है, MySQL underscore connect जो है, अ, वो फेल हो चुका है, और यहाँ पर हमने कह दिया sorry we fail to connect, ठीक है। और मैं अगर एल्स यहाँ पे लिखूँ या ना लिखूँ फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैंने यहाँ पर डाई फंक्शन यूज़ किया जो कि यहीं पर प्रोग्राम को क्विट कर देगा, बट मैंने यहाँ पर एल्स लगा लिया है, और यहाँ पर एल्स के अंदर का ब्लॉक तभी एग्जीक्यूट होगा जब पासवर्ड मेरा सही होगा। तो मैं इसको ज़रा सही कर लेता हूँ। पासवर्ड में स्पेस मत देना, स्पेस दोगे अगर और इसको इस तरह से करोगे तो वही एरर आएगा। पासवर्ड ब्लैंक है, यानी कि ब्लैंक स्ट्रिंग, स्ट्रिंग के अंदर कुछ भी मौजूद नहीं होना चाहिए। तो अब मैं इसको सेव करके अगर रन करूं तो ये देखो यहाँ पर कह रहा है welcome to the stage where we are ready to get connected to a database, connection was successful, connection आपका सक्सेसफुल हुआ, बहुत बढ़िया, कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है। तो यहाँ पर सब लोग यार कॉन्ग्रेचुलेशंस लिख दो जल्दी से कमेंट में, इंटरेक्शन बहुत कम हो रहा है हम लोग का, मैं चाहता हूँ आप लोग सब नीचे कमेंट करें कॉन्ग्रेचुलेशंस, ठीक है, क्योंकि यार ये एक अच्छा मोमेंट है जब हम एक माई सीक्वल डेटाबेस को कनेक्ट कर रहे हैं कोर्स में और इसको मार्क करना ज़रूरी है, ठीक है। सो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है और आप लोगों को ये माई सीक्वल के जो कॉन्सेप्ट है मैंने आर डी बी एम एस से लेकर आपको जो उठाकर लेकर आया, ये सब चीज़ें बताकर आई होप कि समझ में आ रही हैं चीज़ें आप लोगों को। अगर आ रही हैं तो काइंडली मुझे बताओ आप लोग कि आपको आ रही हैं समझ में, और कुछ भी आपके पास सजेशन है तो वो भी मुझे बताओ। सजेशंस आर वेलकम. उसी के साथ साथ अगर आप लोगों ने ये playlist एक्सेस नहीं करी है अभी तक तो इसको काइंडली एक्सेस कर लो, क्योंकि यही वो जगह है जहाँ पर मैं सारे के सारे वीडियोस अपडेट करूँगा। Source कोड की जहाँ तक बात है, मैंने जो Source कोड है वो वेबसाइट पर डाल दिया है। आप लोगों को जो Source कोड है वो वेबसाइट पर मिल जाएगा। काइंडली आप वेबसाइट को विज़िट कर लें, और वेबसाइट को विज़िट करने के लिए जो लिंक है जहाँ पर Source कोड मैंने दिया हुआ है उसको मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूँगा। तो इस वीडियो को लाइक करना गाइस बिल्कुल भी मत भूलना। जब आप लाइक करते हैं वीडियो को तो यूट्यूब उसको और प्रमोट करता है और यूट्यूब को पता चलता है कि जो वीडियो है वो अच्छा है, तो काइंडली उसको लाइक ज़रूर किया करें। आ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.